अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये गाज़ा शहर का नज़ारा है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इजरायली एयर स्ट्राइक्स की वजह से किस तरह से तबाही और बर्बादी मची है। काफ़ी सारे लोग
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। आई होप कि आपसे बच्चों फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। real Miya bhi की ये वीडियो है। तो जिस तरह से फेक न्यूज़ आ रही है बहुत ज़्यादा इसराइल और फ़लस्तीन की जो लड़ाई चली है उसके ऊपर बहुत सारी फेक न्यूज़ आ रही है। बहुत सारे यूट्यूबर, बहुत सारे जितने भी फेसबुक वाले फेक न्यूज़ फैला रहे हैं कि सऊदी अरब वहाँ पहुँच गया है, पाकिस्तान वहाँ पहुँच गया है, ईरान वहाँ पहुँच गया मदद करने के लिए। तो उसी के ऊपर आज की वीडियो होने वाली, फैक्ट चेक कर लेते हैं, ये बता रहे हैं पूरा का पूरा क्या है असली माजरा। तो चलो इस वीडियो देख लेते हैं, बाद में वीडियो के बारे में हम बात करेंगे।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये गाज़ा शहर का नज़ारा है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इजरायली एयर स्ट्राइक्स की वजह से किस तरह से तबाही और बर्बादी मची है। काफ़ी सारे लोग सोशल मीडिया के ऊपर ये झूठा प्रोपेगेंडा चला रहे हैं कि यहाँ पर ईरान की फौज आ चुकी है, लेबनान की फौज आ चुकी है, गाजा पट्टी के अंदर कोई फौज नहीं है इनकी हिफाजत के लिए, ये लोग खुद अपनी जान बचाकर भाग रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ सऊदी के प्रोपेगेंडा करने वाले होते हैं, कुछ ईरान का प्रोपेगेंडा करने वाले होते हैं, कुछ उलमा इकराम इसमें भी शिया सुन्नी कर रहे हैं, कोई शिया सुन्नी का मसला नहीं है यहाँ पर। जो भी हम बात बोलते हैं सबूत की बुनियाद पर बोलते हैं, ये वीडियो प्रूफ बता रहे हैं, लोग भाग रहे हैं डर कर। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हिफाजत के लिए कुछ भी नहीं है। वहीं दूसरी जानिब इस्माइल हानिया जो कि दुनिया का सबसे बड़ा आतंकी है, वो कह रहा है कि घरान छोड़कर मत भागो। ऑलरेडी सऊदी और ईरान के आईटी सेल से दुनिया भर के मुसलमान परेशान थे। अब अफगानिस्तान और तुर्की को लेकर भी लोग किस तरह से झूठ फैला रहे हैं यहाँ पर आप सुन सकते हैं। तालिबान वालों की फोटो डालकर यहाँ पर आप देख सकते हैं उर्दू चैनल किस तरह से प्रोपेगेंडा चला रहा है।
कर दिया। अफगान तालिबान एक हजार टैंकों समेत फलस्तीन रवाना।
ये यहाँ पर बोल रही है कि अफगानिस्तान के तालिबान वाले एक हज़ार टैंक के साथ फ़लस्तीन रवाना हो गए। कहते हैं इनकी अम्मा के महर में आए थे एक हज़ार टैंक, या फिर इनके बाबा को जोड़े की रकम मिली थी, समझ में नहीं आ रहा।
हक की फतह का वक्त इसराइल में सायरन बज उठे। नाजरीन, अफगान तालिबान ने अल्लाह अकबर का नारा बुलंद कर दिया। अफगानिस्तान की फतह के बाद एक और तारीखी जहाद की तैयारी। इसराइल अपनी आखिरी सांसों पर अफगान तालिबान का लश्कर देखते ही।
दो मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इस वीडियो को देखा। हर कोई कमेंट सेक्शन में माशाल्लाह माशाल्लाह लिख रहा है। ना ही ये औरत ने यहाँ पर एक भी टैंक दिखाया फोटो में, ना ही इस औरत ने कोई प्रूफ दिया। लेकिन हमारे लोग क्या है, बेवकूफ़ बन जाते, इन लोगों की बातों में आ जाते। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह लिखने से पहले इस औरत से पूछ तो लेते क्या तालिबान ने कोई इससे मुतालिक कोई स्टेटमेंट जारी किया है, आपके पास क्या सबूत है जो इस तरह से फेक न्यूज़ फैला रही हो। और अपने मीडिया वाले क्या बता रहे हैं, ईरान वर्सेज इसराइल कंपेरिजन करते हुए वीडियोज़ बना रहे हैं। अब ये वीडियो देखिए, ट्वेंटी फोर मिलियन लोग देख लिया, पूरे लोग क्या कर रही है वीडियो देखने के बाद में ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं। ईरान जो है सो कभी भी नहीं लड़ता इसराइल से, इनके और उनके दोनों के रिश्ते बहुत ही अच्छे हैं। उल्टा इसराइल का सब में बड़ा दोस्त अमेरिका ईरान को पिछले महीने ही छह बिलियन डॉलर दिया। लेबनान के फॉरेन मिनिस्टर ने पहले ही बोल दिया है कि हिजबुल्लाह ये जंग में नहीं उतरेगा। वहीं दूसरी जानिब जो आपको बताया जा रहा है, मीडिया के अंदर बताया जा रहा है कि हिजबुल्लाह भी रॉकेट्स मार रहा है। ये देखिए हिजबुल्लाह रॉकेट मार रहा है, वीडियो आप यहाँ पर एविडेंस देख सकते हैं। इसराइल के पास आयरन डोम मौजूद है, तमाम रॉकेट्स हवा में उड़ जाते हैं और ये लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर रॉकेट्स ये दिख रहा है आपको पहाड़ी इलाका जंगलों में मार लेते। अगर आईडीएफ के एक भी सोल्जर को इनका रॉकेट लगेगा तो फिर आप सोच सकते हैं लेबनान की तरफ भी इसराइल के टैंक्स मुड़ जाएंगे। ये लेबनान के फॉरेन मिनिस्टर है अब्दुल्ला बो हबीब इनका नाम है। इन्होंने हिजबुल्लाह के जो आतंकवादी है उनसे मुलाकात की और उन्होंने इनको ये आश्वासन दिया, ये तसल्ली दी है कि हम ये वॉर के अंदर नहीं उतरेंगे। जब तक इसराइल लबनान के ऊपर अटैक नहीं करेगा, हिजबुल्लाह वाले ये कॉन्फ्लिक्ट में नहीं आएंगे। इनका स्टेटमेंट यहाँ पर न्यूज़ आप पढ़ सकते हैं। अब इनका ऑफिशियल स्टेटमेंट है, सिर्फ नव्वद लोग इनको देखे, लेकिन एक्चुअल में जो वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होते वो ये वायरल होते। इन्हें क्या करता, हिजबुल्लाह के आतंकवादी हवा में इस तरह से मार लेते रॉकेट, फिर इसराइल का आयरन डोम वो रॉकेट्स को इंटरसेप्ट कर देता। ज़्यादातर पाकिस्तान के न्यूज़ चैनल्स की जानिब से ये फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है कि तालिबान के लोग अटैक करने वाले हैं फ़लस्तीन के ऊपर। किस तरह से फेक न्यूज़ फैल रही है यहाँ पर आप देख सकते हैं। तालिबान पीआरडी नाम की एक आईडी से फेक न्यूज़ फैलाई गई। यहाँ पर बताया गया कि अफगानिस्तान की आर्मी जाने वाली है फ़लस्तीन, अगर ईरान, इराक और जॉर्डन रास्ता देते हैं तो। एक फेक आईडी से ये न्यूज़ फैली और अपने काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल वाले क्या करें, इसको न्यूज़ बनाकर डाल दिए, ऐसी तारीफें कर रहे हैं लोगों की पूछो मत। सात अक्टूबर को ये न्यूज़ फैली थी। आठ अक्टूबर को यासिर हमीद नामी एक अकाउंट से बताया गया कि फैक्ट चेक करके कि तालिबान की जानिब से हमला किया जाएगा फ़लस्तीन के ऊपर। ये एक फेक न्यूज़ है, यासिर हमीद ने ये दुनिया को बता दिया, लेकिन लोग अपने नए समझे उल्टा आकर यासिर हमीद को उल्टा सीधा कहने लगे। यकीनन हम उस दौर में दाखिल हो चुके हैं जहां पर झूठों को सच्चा समझा जा रहा है और सच्चों को झूठा समझा जा रहा है, क्योंकि जो झूठ बोलने वाले हैं आपके कान खुश कर रहे हैं, हकीकत नहीं बता रहे, जो भी बात आपको बता रहे हैं उसका कोई सबूत नहीं दे रहे, लेकिन आप लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, इसी वजह से नहीं समझ सक रही है चीज़ों को। अब देखिए तालिबान के जो ऑफिशियल लोग हैं उनसे भी जाकर न्यूज़ वालों ने जब सवाल किया क्या आप लोग जाने वाले हैं, तो तालिबान ने कहा कि डिनाई कर दिया और कहा कि हम नहीं जाने वाले हैं।
Israel is losing out. They're losing the media war despite their connections.
ये पाकिस्तान के लोग फेक प्रोपेगेंडा फैलाकर अफगानिस्तान के तालिबान को फ़लस्तीन तो पहुंचा दिए, लेकिन असल में ग्राउंड के ऊपर तो नहीं पहुंचा सकते। लेकिन ग्राउंड पे तो इसराइल जीत रहा, गाजा का क्या हाल हो चुका है दुनिया देख रही है। ईरान, सऊदी अरेबिया, अफगानिस्तान और तुर्की को सपोर्ट करने वाले लोग क्या कर रहे हैं, झूठे मोटे भी ट्वीट्स आ रहे हैं, उसकी न्यूज़ बना रहे हैं, बड़े बड़े दस दस घंटे के वीडियोज़ बना रहे हैं। ये एक्चुअल रियलिटी है और हकीकत बात यह है कि इसराइल जीत रहा है और छब्बीस तारीख आने का दे रहा है। छब्बीस तारीख तक हो सकता है कि गाजा के ऊपर इसराइल पूरी तरीके से कब्जा कर ले। इसराइल सबसे बड़ा जालिम है, इसमें इसराइल की कोई तारीफ नहीं है, लेकिन हकीकत बात जो है ग्राउंड के ऊपर जो हो रहा है वो तो बात यही है कि इसराइल किस तरह से गाजा पट्टी के ऊपर ठहरा हुआ है, बॉर्डर के ऊपर ठहरा हुआ है। आपके कान खुश करने के लिए बोल दूंगा ये आर्मी आ गई यहाँ पर, वो आर्मी आ गई बोले तो आपको भी वीडियो अच्छा दिखेगा। वीडियो के ऊपर आप लाइक भी करेंगे, लाइक करने से क्या होता है वीडियो और लोगों तक शेयर होता है। लेकिन हक बात आपको पसंद आई या फिर ना आए, हकीकत तो उससे बदलने वाली नहीं है। ये गाजा के लोग हैं, परेशान लोग हैं, इनके घर जब टूटे इनका मलबा ये खुद उठा रहे हैं, यहाँ पर किसी की भी फौज नहीं आई है। ये वीडियो एविडेंस आपको बता रहा हूँ। ये हमास और हिजबुल्लाह जैसे आतंकवादियों की वजह से फ़लस्तीन के मुसलमान खुद परेशान थे, वीडियोस हमने आपको बताए हैं। तो किसी भी आतंकवादी संगठन को सपोर्ट मत करिए। आज के वीडियो में इतना ही था, इंशाअल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात होंगी। अल्लाह हाफिज़।
फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो थी। तो बहुत लोग फेक न्यूज़ फैला रहे हैं कि सऊदी अरब मदद के लिए पहुंच गया, ईरान ने मदद के लिए पहुंच गया, उनके कोई मदद के लिए नहीं पहुंचा उन पर। अफगानिस्तान क्यों जाएगा उनकी मदद करने के लिए? अफगानिस्तान ने बीस साल इतनी जंग लड़ी, इतने लोग उनके मारे गए, वो क्यों जाएगा वहाँ जंग करने के लिए? जब उनकी किसी ने हेल्प नहीं करी तो वो क्यों जाएगा किसी हेल्प करने के लिए? और सेकंड थिंग, इसराइल को भी पता है ये जितनी आसपास की कंट्री है, मुस्लिम कंट्री है, बिल्कुल बुज़दिल है, बिल्कुल डरपोक है, ना इन पर असला बारूद है ना कुछ है। ये सिर्फ खाने खाने में मस्त रहते हैं और इन्हें कुछ नहीं है, पर इंजॉय करना है इन्होंने लाइफ में, इनके पास कुछ नहीं है, इसलिए उन्होंने हमला करा। वो चाहेगा तो कुछ दिन में लेबनान वगैरह और सीरिया वगैरह इनके आसपास की जितनी कंट्री उनको भी हथियार लेगा। उसे पता नहीं सोई हुई कौम है, इनके पास कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है इनके पास, एक बम तक भी नहीं है इनके पास। तो इसलिए उसके पूरे हौसले बुलंद है। और इसराइल इसीलिए पावरफुल है क्योंकि उसके पास टेक्नोलॉजी एडवांस है, तो इसलिए वो इनको डरा कर रखता है। वरना इतनी सारी कंट्रियों के बीच में अकेला वो खड़ा हुआ, इसीलिए खड़ा हुआ, उसको अंदर हिम्मत है पूरी की पूरी, क्योंकि उस पर टेक्नोलॉजी है, उन्हें पता है मुर्दा कौम है सारी की सारी जितने भी है ना आसपास की कंट्री बिल्कुल मुर्दा है, कुछ नहीं होने वाला इनका। तो इसीलिए बिल्कुल फेक न्यूज़ ना फैलाएं। बहुत से लोग फेक न्यूज़ फैला रहे हैं, ये पहुंच गया वो पहुंच गया, कोई मदद नहीं पहुंची उनकी, बल्कि हो चुका गाजा बिल्कुल लगभग खत्म हो चुका है, कुछ दिन में उसको इसराइल कब्जा भी कर लेगा, ये होने वाला है। तो real Miya bhi की ये चैनल थी, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो थी बनाते हैं, इनके चैनल को जाकर जरूर सपोर्ट करें। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें। अगर चाहते हैं इस टाइप की वीडियो हम आपके लिए और लाए तो हमें सपोर्ट कर सकते हैं। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ साथ रियल real Miya bhi एंटरटेनमेंट को भी जरूर सपोर्ट करें। तो इस वीडियो को पेंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो बहुत सारा ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।